Welcome our YouTube channel GS with Ashu. Bihar SI PT के लिए सेट प्रैक्टिस कराया जा रहा है, जिसमें आज हम लोग सेट नंबर 41 को लगाने वाले हैं। इससे पहले सेट नंबर 1 से 40 तक ऑलरेडी करा दिया गया है। जो लोग नहीं देखे हैं तो वो लोग प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को लाइक और सेशन खत्म होने के बाद किसी भी एक ग्रुप में शेयर जरूर कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं और आप लोग भी सोचिएगा अपना आंसर क्या हो सकता है। पहला प्रश्न है, वह कौन सी पहली मुगल इमारत है जो शुद्ध संगमरमर से बनी है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो दोस्तों वह पहली मुगल इमारत है शेख सलीम चिश्ती का दरगाह, जो कि शुद्ध संगमरमर से बनी है। शेख सलीम चिश्ती का दरगाह शुद्ध संगमरमर से बनी है, जो कि पहली मुगल इमारत है जो फतेहपुर सीकरी में स्थित है। इसे सम्राट अकबर ने 1571 और 1580 के बीच सूफी संत सलीम चिश्ती के सम्मान में बनाया था। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ब्लीचिंग पाउडर बनाने के लिए निम्नलिखित में से किस गैस को सूख चूने से गुजारा जाता है? आंसर है ऑप्शन नंबर बी, क्लोरीन को। ब्लीचिंग पाउडर बनाने के लिए क्लोरीन गैस को सूख चूने से गुजारा जाता है, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है? इसमें एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हो जाएगा CAD, option number B. CAD का फुल फॉर्म होता है कंप्यूटर एडेड डिजाइन। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, डैश प्रोटीन शरीर की सभी रासायनिक अभिक्रियाओं को नियंत्रित करते हैं। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो दोस्तों आंसर हो जाएगा option number D, enzyme. Enzyme protein की सभी रासायनिक अभिक्रियाओं को नियंत्रित करते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एकलव्य पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है? तो दोस्तों एकलव्य पुरस्कार संबंधित है खेल से, जो कि मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा दिया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, अशोक द्वारा नियुक्त किए गए धार्मिक अधिकारी को क्या कहा जाता था? अशोक द्वारा नियुक्त किए गए धार्मिक अधिकारी को कहा जाता था धम्म महामत्ता, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, हिंदी साहित्य का इतिहास किसके द्वारा लिखा गया है?
हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा गया है रामचंद्र शुक्ल के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, जास्कर, हुंजा और नुब्रा किसकी सहायक नदियां हैं? आंसर है ऑप्शन नंबर ए, सिंधु की। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, दो राज्यों के बीच के विवाद को भारत के सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा किसके तहत हल किया जा सकता है? तो दोस्तों हल किया जा सकता है मूल क्षेत्राधिकार के अंतर्गत, ऑप्शन नंबर बी। भारत में सर्वोच्च न्यायालय के मामले में अनुच्छेद 131 अपने मूल क्षेत्राधिकार से संबंधित है। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, निम्नलिखित में से भारत की सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल कौन सी है? भारत की सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल है त्रिशूल, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, दो सौ रुपये के नोट पर मौजूद चित्रांकन डैश है। तो दोस्तों दो सौ रुपये के नोट पर मौजूद चित्रांकन है सांची का स्तूप का, ऑप्शन नंबर बी। जबकि दस रुपये के नोट पर है कोणार्क का सूर्य मंदिर, बीस रुपये के नोट पर है एलोरा की गुफाएं, पचास रुपये के नोट पर है रथ के साथ हम्पी, सौ रुपये के नोट में है रानी का वाव, दो सौ रुपये में है सांची का स्तूप, पाँच सौ रुपये के नोट पर है भारतीय ध्वज के साथ लाल किला तथा दो हज़ार रुपये के नोट पर है मंगलयान। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इनमें से कौन सा अनिवार्य रूप से एकल नृत्य है? तो दोस्तों इसमें एकल नृत्य हो जाएगा मोहिनी अट्टम, ऑप्शन नंबर सी, जो कि केरल राज्य का नृत्य है। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, भारत का संविधान डैश को मान्यता देता है। भारत का संविधान मान्यता देता है धार्मिक और भाषाई अल्पसंख्यकों को, ऑप्शन नंबर सी। अनुच्छेद 350 ए और अनुच्छेद 350 बी भाषाई अल्पसंख्यकों को परिभाषित करते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, स्वर्ण क्रांति किससे संबंधित है? तो दोस्तों स्वर्ण क्रांति संबंधित है बागवानी और शहद से, ऑप्शन नंबर डी। स्वर्ण क्रांति बागवानी और शहर से संबंधित है। यह उन्नीस सौ इक्यानवे में शुरू हुआ और 2003 तक चला था। स्वर्ण क्रांति के जनक है निरपक तुतुज। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, रूस में फरवरी क्रांति कब हुई थी? तो दोस्तों रूस में फरवरी क्रांति हुई थी 1917 में, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, निम्नलिखित दलों में से किसने अपने प्रतीक के रूप में स्वास्तिक का इस्तेमाल किया था? अपने प्रतीक के रूप में स्वास्तिक का इस्तेमाल किया था नाजी पार्टी ने, ऑप्शन नंबर सी।
नाजियों का प्रमुख प्रतीक स्वास्तिक था, जिसे नवस्थापित नाजी पार्टी के औपचारिक रूप से 1920 में अपनाया था। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, निम्नलिखित धाराओं में से कौन सा एक ठंडा महासागर है? इसमें ठंडा महासागर हो जाएगा कैलिफोर्निया धारा, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न देखते हैं, बिहार का अधिकांश क्षेत्र किसके अंतर्गत आता है? आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जलोढ़ मिट्टी के अंतर्गत। अगला प्रश्न देखते हैं, ओम के नियम किस पर लागू किया जा सकता है? ओम का नियम लागू किया जा सकता है प्रतिरोधक पर, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किस राज्य में 2001 की जनगणना के अनुसार जनसंख्या का घनत्व सबसे अधिक था? आंसर है ऑप्शन नंबर डी, पश्चिम बंगाल में। अगला प्रश्न है, वाट सेकेंड किसकी इकाई है? तो दोस्तों वाट सेकेंड इकाई है ऊर्जा की, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी स्थानीय हवा कॉफी के फूलों को खिलने में मदद करती है? तो दोस्तों वह स्थानीय हवा है मंजरी वर्षण, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, डैश महासागर को दक्षिणी महासागर के रूप में भी जाना जाता है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अटलांटिक को। अटलांटिक महासागर को दक्षिणी महासागर के रूप में भी जाना जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, भारत के किस राज्य में भीम बांध अभयारण्य स्थित है? तो दोस्तों भीम बांध अभयारण्य स्थित है बिहार में, और बिहार में भी कहां पर? तो मुंगेर में। अगला और अंतिम प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, नासा के मून टू मार्स प्रोग्राम के पहले प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? नासा के मून टू मार्स प्रोग्राम के पहले प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है जेम्स एल ग्रीन को, option number A. Thank you.